बॉलीवुड की शानदार आवाज और दिग्गज गायिका alka yagnik से जुड़ी एक दुखद खबर सामने आई है। दरअसल alka yagnik एक रेयर बीमारी से जूझ रही है। इस बात की जानकारी खुद अलका ने दी। alka yagnik ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए बताया कि उन्हें एक rare sensory neural nerve hearing loss diagnose हुआ है। इस खबर के बाद alka yagnik के फैंस बेहद दुखी हैं। लोग जानना चाह रहे हैं कि आखिर ये बीमारी क्या है और कैसे होती है। Sensory neural nerve hearing loss की स्थिति में आपके कान की आंतरिक संरचनाएं काम करना बंद कर देती हैं। कान के अंदर से दिमाग तक जाने वाली नसों को नुकसान पहुंचता है, जो साउंड को दिमाग तक पहुंचाती है। ऐसी स्थिति में सुनाई देना कम हो जाता है और कई बार अचानक से पूरी तरह सुनाई देना बंद हो जाता है। alka yagnik की बात करें तो अलका मुंबई से गोवा किसी काम के सिलसिले में गई थी। जब वो पहुंची और फ्लाइट से उतरी तो उन्हें एक कान से सुनाई देना पूरी तरह से बंद हो गया था। जब 24 घंटे तक उनकी हालत में सुधार नहीं हुआ तो उन्होंने डॉक्टर से संपर्क किया, जिसके बाद डॉक्टर्स ने उन्हें ना सुन पाने की इस रेयर बीमारी के बारे में बताया। बढ़ती उम्र, डायबिटीज, विटामिन बी और विटामिन डी की कमी, लंबे समय तक हेडफोन्स का इस्तेमाल करना, लाउड साउंड भी इस बीमारी के कारण हो सकते हैं। जानकारी साझा करते हुए alka yagnik ने लोगों से सावधान रहने का भी अनुरोध किया है। अलका ने अपने पोस्ट में लिखा है कि लोगों को तेज आवाज वाला म्यूजिक और हेडफोन से बचना चाहिए। अलका ने लिखा कि अपने फैंस और युवा कलीग से मैं कहना चाहूंगी कि बहुत तेज आवाज वाले संगीत और हेडफोन के संपर्क में आने से सावधानी बरतें। आपके सभी प्यार और समर्थन के साथ मैं अपने जीवन को फिर से व्यवस्थित करने और जल्दी आपके पास वापस आने की उम्मीद कर रही हूँ। इस महत्वपूर्ण समय में आपका समर्थन और समझ मेरे लिए बहुत मायने रखती है। खबर के बाद alka yagnik के फैंस के मन में बार बार एक सवाल उठ रहा है कि क्या वो दोबारा सुन पाएंगी, क्या वो आगे अपनी सिंगिंग करियर में गा पाएंगी। डॉक्टरों की माने तो अगर शुरुआती लक्षणों में ही इसका इलाज शुरू कर दिया जाए तो सुनने की क्षमता को वापस पाया जा सकता है। कुछ एंटी माइक्रोबियल और antiviral drugs, steroid injection, oral medications की मदद से इलाज किया जा सकता है।